Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं जो लेटेस्ट HughJackman की मूवी रिलीज़ हुई है Reminiscence, उसका रिव्यू करने वाले हैं, जो एक कहें तो neo noir science fiction thriller movie है। तो गाइस, हालांकि पहले मैं ये मूवी देखने वाला नहीं था, लेकिन इत्तेफाक से जब मैंने इसका Rotten Tomato स्कोर देखा तो ये रॉटन है Rotten Tomatoes पे, यानी कि क्रिटिक्स ने भर भर के नेगेटिव रिव्यू दिए हैं इस मूवी को और कहा है कि ये बहुत बेकार मूवी है, अनवॉचेबल है। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल से वाकिफ़ हो, आप मेरे यूट्यूब वीडियोस देखते हो रेगुलर, तो आप एक बात तो जानते ही होगी कि जो मूवी क्रिटिक्स कहते हैं कि ये बेकार है वो मुझे हमेशा पसंद ही आती है। तो इसलिए मैं एक्साइटेड था इस मूवी को देखने के लिए। और गाइस हाँ, मुझे मूवी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अब अ, मैं स्पॉइलर दिए बिना रिव्यू करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि बाद में मैं कभी इसका स्पॉइलर वाला रिव्यू बना दूंगा जब मैं पूरे तरीके से स्टोरी को एक्सप्लेन करूंगा। एक बेसिक प्लॉट मैं आपको इस मूवी का बताता हूं। ये जो मूवी है ये कहें तो फ्यूचर में सेटअप हुई है, जब इंसान ने कहें तो पूरे तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज को ख़त्म कर दिया है। ग्लोबल वार्मिंग अपने चरम पे है, अर्थ का टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि दिन के टाइम आदमी बाहर निकल ही नहीं सकता, यानी कि इतना हाई टेम्परेचर रहता है। इसलिए जितना भी काम होता है ऑफिस वर्क, वो सब रात के वक्त होता है। प्लस इतनी ज़्यादा गर्मी है कि जो पोल्स पे जो बर्फ़ जमी हुई है वो सब पिघल गई है और जो समुंदर का वाटर लेवल है वो बढ़ गया है, यानी कि जो कोस्ट वाले इलाके हैं वो पूरे तरीके से डूबे हुए हैं। यानी मायामी शहर जहाँ पे ये बेस्ड है, वो बिल्डिंगें उसकी जो है वो नीचे के फ्लोर पूरे डूबे हुए हैं, ऐसा हमें दिखाया गया है। यानी कि फ्यूचर वाला थोड़ा कॉन्सेप्ट दिखाया गया है, यानी कि फ्यूचर जो है वो पूरे तरीके से कहें तो मेस्ड अप है। अब इस मूवी को जो डायरेक्ट किया है वो Lisa Joy ने डायरेक्ट किया है, जो सिस्टर इन लॉ हैं हमारी Christopher Nolan की। और बहरहाल स्टोरी पे आते हैं। तो इस मूवी में जो हमारा HughJackman का जो कैरेक्टर है वो बेसिकली कहें तो एक फर्म चलाता है जहाँ पे वो कहें तो लोगों को कहें तो क्रायोजेनिक कहें तो टब टाइप के होते हैं, सेल्स होते हैं जिसमें लिटा के लोग अपनी पुरानी मेमोरीज जी सकते हैं। यानी कि जो प्रेजेंट है वो इतना बेकार है, हर तरफ कहें तो ग्लोबल वार्मिंग है, हालात इतने ख़राब हैं कि लोग कहें तो अपनी पुरानी मेमोरीज़ को जीना चाहते हैं। और इसका एक और फ़ायदा होता है कि आप मान लीजिए कहीं पे कोई चाबी रख के भूल गए हैं और आपको याद नहीं आ रहा है कि मैं वो चीज़ कहाँ रख के भूल गया, तो भी आप इन चैम्बर्स का इस्तेमाल करके रिवर्स में जाके पता कर सकते हैं कि मैंने वो चाबी कहाँ रखी थी। तो ये पूरा काम, काम होता है HughJackman का, वो इस तरीके का फर्म चला रहे होते हैं। तो यहाँ पे एक लड़की आती है जिसका नाम मे होता है, तो वो कहती है कि वो अपनी कीज़ भूल गई है, इसलिए वो अपने आप के कहें तो इन चैम्बर्स का इस्तेमाल करके पास्ट मेमोरीज़ में जाना चाहती है। लेकिन HughJackman को उससे प्यार हो जाएगा, वो उसके प्यार में कहें तो आगे पीछे उसके घूमेगा, दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप बनने लग जाएगा। फिर एकदम से HughJackman जो होगा वो नींद से उठेगा, यानी कि जो पूरा उसका रिलेशनशिप चल रहा होता है ये उसके जो चैम्बर होता है ये उसमें लेटा हुआ सोच रहा होता है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि आदमी ये सोचेगा कि सच्चाई क्या है और झूठ क्या है, इसके बीच की जो दीवार है वो मिट जाती है, यानी कि बिल्कुल inception मूवी जैसा कॉन्सेप्ट है। हालांकि ऐसा कि नहीं, नहीं कि है कि ये मूवी inception से अच्छी है, लेकिन अगर आपको inception पसंद आई है और आप कोई ऐसी मूवी ढूंढ रहे हो जो कुछ टाइम के लिए आपको सेटिस्फाई कर सके, तो मेरे हिसाब से Reminiscence एक काफ़ी अच्छी मूवी है। और गाइज इसका जो मेन जो प्लस पॉइंट है वो है इसका background music.
अब जब मैंने सर्च किया था गूगल पे कि आखिर इसका म्यूजिकल स्कोर और background music किसने दिया है, तो उनको रमीन दिजावदी, ये काफ़ी अच्छे कंपोज़र हैं, इन्होंने इस मूवी का म्यूज़िक कंपोज किया है। ये वही म्यूज़िक कंपोज़र हैं जिन्होंने गेम ऑफ थ्रोन्स के जो बैटल वाले एपिसोड्स थे मोस्टली उनका background music कहें तो उन्होंने दिया था। तो इसका background music जो है गाइज वो बहुत अच्छा है। और global warming किस तरीके से हमें फ्यूचर में अफेक्ट कर सकती है, तो उसका कहें तो एक प्रैक्टिकली इन्होंने इस मूवी में दिखाने की कोशिश की है। यानी कि दिन में कोई काम नहीं होता है, दिन के टाइम लोग कहें तो अंदर घुसे रहते हैं, लेकिन रात में जब सूरज डूब जाता है तब थोड़ा सा टेम्परेचर रहने लायक होता है, तभी लोग अपने काम के लिए बाहर निकलते हैं। और नीचे के फ्लोर डूबे हुए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑफिस जो है वो ऊपर वाले फ्लोर में चल रहे हैं। यानी इस तरीके से थोड़े से फ्यूचरिस्टिक कॉन्सेप्ट इसमें दिखाए गए हैं। अब ऐसा नहीं है कि मूवी अनवॉचेबल है जैसा कि नेगेटिव दिए हैं, वो हम जानते हैं कि इन्होंने नेगेटिव रिव्यू क्यों दिए हैं, क्योंकि जो वो शैंगची के पास में ही रिलीज़ हो रही है जस्ट एक हफ्ता पहले, तो थोड़ा बहुत ये बॉक्स ऑफिस पे और स्ट्रीमिंग पे क्लैश कर सकती है शैंगची से, तो इसलिए क्रिटिक्स ने इसको शायद इसलिए नेगेटिव रिव्यू दे दिए हैं कि बॉक्स ऑफिस पे ये किसी भी तरीके से कहें तो क्लैश ना कर पाए शैंगची से, या शैंगची को कुछ कहें तो कॉम्पिटिशन ना दे पाए, क्योंकि हम जानते हैं क्रिटिक्स कभी नहीं चाहते कि डिज्नी की मूवी या मार्वल की मूवी को किसी भी तरीके का नुकसान हो। मेरे सिटी में ये मूवी केवल इंग्लिश में लगी हुई है, इसलिए मुझे इंग्लिश में देखनी पड़ी, शायद ये हिंदी में रिलीज़ ही नहीं हुई है। तो आपने अगर ये मूवी नहीं देखी गाइस तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ज़रूर देखिए। और क्या आप चाहते हैं कि मैं इसका पूरा स्टोरी एक्सप्लेनेशन करूँ डिटेल में, तो गाइस इसीलिए मैं रिव्यू सही से नहीं कर पाया, क्योंकि मैं ज़रा सा भी इस स्टोरी के बारे में बताऊंगा तो पूरा कॉन्सेप्ट ही आपको पता चल जाएगा, फिर आपको मूवी देखने में मज़ा नहीं आएगा। तो प्लीज़ बताइए कि आप चाहते हैं कि मैं पूरा स्टोरी एक्सप्लेनेशन करूं। और गाइस प्लीज़ इस मूवी को ज़रूर देखिए, और थिएटर खुले हुए हैं तो थिएटर्स में जाके ही देखिएगा, क्योंकि असली मज़ा इस मूवी का थिएटर में ही आएगा, क्योंकि इसके जो Effects हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो यही था छोटा सा रिव्यू। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.